हेलो फ्रेंड्स, जैसे कि आप सब जानते हैं हम कर रहे थे RCC structures. इसमें हमने 14 पार्ट कर लिए थे इसके, आज हम इसका 15 पार्ट करेंगे। 15 पार्ट में आज हम टॉपिक देखने वाले हैं METHODS OF NON-DESTRUCTIVE TESTING OF CONCRETE। ठीक है, तो जो मेथड्स थे वो हमने डिस्कस किए थे, उनके बारे में हमने बेसिक चीजें देखी थी। आज हम डिस्कस करेंगे फुल मेथड्स हम देखेंगे, वन बाय वन हम इनको डिस्कस करेंगे। सबसे पहले पेनिट्रेशन मेथड हम देखेंगे, फिर रिबाउंड हैमर मेथड देखेंगे, फिर पुल आउट टेस्ट मेथड देखेंगे, अल्ट्रासोनिक पल्स वेलोसिटी मेथड देखेंगे, then radio active methods हम देखेंगे। जैसे कि हमने पीछे ये वाले जो पिक्चर्स हैं ये सारी देख ली थी, तो आपको इस लेक्चर में क्या करना है, ये जो भी पिक्चर्स मैं दिखा रहा हूँ आपको, ये आपको रिमेंबर कर लेनी है ताकि ये जो भी मेथड्स हम आगे डिस्कस करने वाले हैं वो आपको अच्छे से समझ आ सकें। ठीक है, तो ये जैसे कि पेनिट्रेशन टेस्ट के लिए विंडसर प्रोब आपको याद रखना है, then rebound hammer test के लिए स्किम्ड हैमर आपको याद रखना है, पुल आउट टेस्ट के लिए ये वाला मैकेनिज्म आपको याद रख लेना है। ठीक है, उसके बाद हम बात करें अल्ट्रासोनिक पल्स वेलोसिटी टेस्ट के लिए आपको ये वाला मैकेनिज्म याद रख लेना है। Then radiographic testing के लिए आपको ये वाला जो पिक्चर है ये आपको रिमेंबर रख लेनी है। तो इससे आपको क्या हो जाएगा, इजी हो जाएगा, आगे भी जो भी हम डिस्कस करने वाले हैं वो सिंपल हो जाएगा आपको रिमेंबर करने में। I hope आपको यहाँ तक तो सारी चीजें समझ में आ गई होंगी। तो स्टार्ट करते हैं हम फर्स्ट मेथड से, जिसका नाम है पेनिट्रेशन टेस्ट ऑन कंक्रीट। ठीक है, तो जो पेनिट्रेशन टेस्ट है कंक्रीट पे जो हम करते हैं उसका जो प्रोसीजर क्या है वो हम देखने वाले हैं। इसमें इंस्ट्रूमेंट कौन सा यूज होता है वो हमने पहले ही बात की थी। तो जो विंडसर प्रोब है, विंडसर प्रोब एक हमारे पास इंस्ट्रूमेंट है जिसको हम यूज करते हैं, एक ऐसा आ, मतलब टेस्ट है जो हम यूज करते हैं किसके लिए, पेनिट्रेशन टेस्टिंग के लिए। ठीक है, पेनिट्रेशन टेस्टिंग के लिए हम विंडसर प्रोब यूज करते हैं। तो ये आपको रिमेंबर कर लेना, ये किसी भी एग्जामिनेशन में पूछ सकते हैं कि जो पेनिट्रेशन टेस्ट है वो किससे किया जाता है। तो आपको बताना है कि विंडसर प्रोब एक है हमारे पास इंस्ट्रूमेंट या फिर एक मतलब सेटअप है पूरा जिससे हम पेनिट्रेशन टेस्ट करते हैं। ठीक है, और ये जो इक्विपमेंट है पूरा जो हम कह सकते हैं इक्विपमेंट जो है ये बहुत सारी चीजों से बना हुआ है, इसमें एक ही चीज नहीं लगी है। जैसे कि इसमें है पाउडर एक्चुएटेड गन और ड्राइवर। ठीक है, पाउडर एक्चुएटेड गन एक गन टाइप की है जो हमने पीछे देखी, आपने देख ली होगी। Then hardened alloy probes, hardened alloy probes मतलब जो आपको उसके साथ जो नेल जैसे दिख रहे थे जो मैंने आपको दिखाए, ड्रिलिंग ड्रिलिंग वाली जो मैंने बताया था ड्रिल टाइप का, वो थे हार्डन अलॉय प्रोब्स, उसको हम प्रोब्स बोलते हैं। Then loaded cartridges, loaded cartridges मतलब वो जो आ, हमारे पास जो प्रोब्स हैं उसको स्टोर करने के लिए कार्ट्रिजेस उसमें होती हैं। Then depth gauge, ठीक है, डेप्थ गाज भी उसमें होता है, वो डेप्थ गाज हमारे पास रहता है उसमें पेनिट्रेशन को मेजर करने के लिए, और भी रिलेटेड इंस्ट्रूमेंट इसमें हम इक्विपमेंट हम इसमें यूज कर सकते हैं। और हम बात करें प्रोब की, जो प्रोब मैंने बताई थी, जो नेल टाइप का आपको दिख रहा था, उसका जो डायमीटर था हमारे पास 6.5 mm का था, इंचेस में भी यहाँ पे दिया है, आप यहाँ पे भी देख सकते हैं। अगर लेंथ की बात करें तो आपको आठ सेंटीमीटर की जो प्रोब है वो आपको देखने को मिल जाती है, ठीक है। और उसको कहाँ पे ड्रिवन किया जाता है? कंक्रीट में। कंक्रीट में उसको ड्रिवन किया जाता है। ड्रिवन करने का मतलब होता है कंक्रीट में उसको घुसाया जाता है, जैसे कि मैंने आपको बताया था, by means of precision power powder charge, ठीक है। जो भी प्रिसीजन पाउडर चार्ज था, जो भी मैंने बताया जो गन टाइप की, उसके हेल्प से उसको ड्रिवन किया जाता है वाल में। जैसे कि मान लेते हैं यहाँ पे एक वाल है, तो वाल में इसको ड्रिवन किया जाता है, ठीक है, जिससे हम पेनिट्रेशन चेक कर सकते हैं। और जो डेप्थ है, पेनिट्रेशन की डेप्थ है, वो हमें इंडिकेट हो जाती है और वही हमें बताती है कंप्रेसिव स्ट्रेंथ कितनी है कंक्रीट की, ठीक है। जो पेनिट्रेशन कितनी पेनिट्रेट हुई, कितनी डेप्थ है पेनिट्रेशन की, अगर ज्यादा पेनिट्रेट हुई है तो उसका मतलब हो गया उसकी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ कम है, ठीक है। आल्दो हम बात करें तो इसकी जो कैलिब्रेशन है वो उसके जो चार्ट हैं उसके साथ प्रोवाइडेड होते हैं, मैन्युफैक्चरर उसके साथ चार्ट प्रोवाइड करता है, उसके कैलिब्रेशन के चार्ट। कैलिब्रेशन का मतलब होता है उसकी स्टैंडर्डाइजेशन, उसकी एडजस्टमेंट, वो सारी हमारे पास चार्ट में होती है कि कैसे उसको क्या करना है, ठीक है। आई होप आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा कि पेनिट्रेशन टेस्ट क्या होता है, इसको इसमें क्या-क्या इंस्ट्रूमेंट हम यूज करते हैं, कौन-कौन से इक्विपमेंट इसमें यूज होते हैं, और जो प्रोब रहती है उसका डायमीटर और लेंथ कितनी रहती है ये भी आपको रिमेंबर करना है। और उसके बाद जो डेप्थ है पेनिट्रेशन की, उससे ही हमें पता चलता है जो कंप्रेसिव स्ट्रेंथ है कंक्रीट की, उसके बारे में पता चल जाता है। नेक्स्ट इसी में ही हमारे पास टॉपिक है बेनिफिट्स एंड लिमिटेशंस, ठीक है। तो अगर हम बात करें इसकी पेनिट्रेशन टेस्ट की तो इसके बेनिफिट्स क्या हैं, इसकी लिमिटेशंस क्या है। तो हम बात करें इसके जो लिमिटेशन, फर्स्ट यहाँ पे लिमिटेशन नहीं दी है, क्वाइट वेरिएबल रिजल्ट। जो रिजल्ट इससे मिलते हैं हमें वो वेरिएबल रहते हैं, मतलब वो इतने अच्छे नहीं आते, इतने एक्यूरेट नहीं आते, ठीक है, इतने एक्यूरेट रिजल्ट नहीं आते इससे हमें, ठीक है। इसकी बात करें, इसके बेनिफिट्स की बात करें तो एक क्विक मीन्स है, बहुत ईजिली, बहुत हम जल्दी हम चेक कर सकते हैं क्वालिटी को, जो भी क्वालिटी है और मैच्योरिटी जो है इन सीटू कंक्रीट की, वो बड़े जल्दी हम चेक कर सकते हैं। तो इन सीटू कंक्रीट क्या होता है, जो साइट में कंक्रीट हमारे पास डला होता है उसकी जो भी क्वालिटी है या फिर उसकी मैच्योरिटी है वो बड़े जल्दी हम चेक कर सकते हैं, ठीक है। एंड आल्सो हमारे पास जो स्ट्रेंथ डेवलपमेंट है उसको भी हम एसेस कर सकते हैं uh, इसकी हेल्प से। uh, अगर हम बात करें तो ये इसेंशली uh, एक नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट है, ठीक है। एंड uh, इसको इन सिटू किया जाता है, मतलब साइट पे जाके इसको हम कर सकते हैं इस टेस्ट को।
जब हम बात करें only minor patches of holes on exposed surfaces, जो भी माइनर पैचिंग हम करते हैं, मतलब नॉन डिस्ट्रक्टिव क्यों बोलते हैं इसमें, क्योंकि मान लेते हैं कि जैसे हमने बताया ये एक बाल है, उसमें हमने जो है पेनिट्रेट करवाया, जो भी हमारा इंस्ट्रूमेंट था या जो भी प्रोब थी उसको हमने इसमें क्या करवाया, पेनिट्रेट करवाया। तो इसमें ज़्यादा से ज़्यादा हमारे पास एक होल टाइप का बना होगा, तो उसको हम इजीली मतलब पैच टाइप का बना होगा उसको हम इजीली फिल कर सकते हैं, ठीक है। यानी यहाँ पे लिखा है patching of holes on expose faces, तो उसको हम इजीली फिल कर सकते हैं। तो इसलिए ये क्या है, नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट है, ठीक है। I hope आपको पेनिट्रेशन टेस्ट के बारे में भी समझ में आ गया होगा। फिर भी कोई डाउट हो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। नेक्स्ट जो हमारे पास टेस्ट है वो है रिबाउंड हैमर मेथड, ठीक है। तो रिबाउंड हैमर मेथड जो हमने देखा पीछे वो मैंने आपको दिखाया था, स्किम्ड हैमर हम यूज करते हैं इसमें, ठीक है। तो ये जो रिबाउंड हैमर टेस्ट है ये सरफेस की हार्डनेस चेक करने के लिए यूज होता है, सरफेस हार्डनेस टेस्ट है, ठीक है। तो ये सरफेस की जो हार्डनेस है उसको हम टेस्ट करते हैं। जो जो पिक्चर मैंने आपको दिखाई उससे आपको आइडिया हो गया होगा। तो इसमें जो हम यूज करते हैं हैमर, स्किम्ड हैमर हम यूज करते हैं, इसलिए इसका नाम स्किम्ड हैमर टेस्ट भी हम बोल सकते हैं या फिर रिबाउंड हैमर टेस्ट भी हम इसको बोलते हैं। और जो उस हैमर का वेट रहता है वो रहता है 1.8 केजी का, ठीक है। जो हैमर मैंने आपको दिखाया था 1.8 केजी उसका वेट है, ये आपको रिमेंबर कर लेना है। एंड बोथ लेबोरेटरी के लिए भी ये सूटेबल है और फील्ड वर्क के लिए भी सूटेबल है, मतलब ये टेस्ट हम लेबोरेटरी में भी कर सकते हैं और फील्ड वर्क में भी कर सकते हैं, ठीक है। इसमें क्या चीजें रहती हैं, इसका मैकेनिज्म अगर हम देखें तो इसमें एक स्प्रिंग कंट्रोल्ड हैमर रहता है, ठीक है। स्प्रिंग कंट्रोल्ड हैमर रहता है जिसमें स्प्रिंग रहता है and slides on a plunger within a tubular housing. तो इसमें एक ट्यूबुलर टाइप का स्ट्रक्चर रहता है जिससे कि हम सैंपल लेते हैं, ठीक है। जो भी हम बात करें, मैं आपको यहाँ पे बता दूं, जैसे कि ये बाल है, इसमें अगर हमने सैंपल लेना है तो इसमें हम इसको ड्रिल कर देंगे इसकी हेल्प से, स्प्रिंग की हेल्प से, जिसकी हेल्प से हम जो सैंपल है वो सैंपल ले सकते हैं, नॉन डिस्ट्रक्टिव सैंपल, और उसको बाद में हम कंप्रेशन टेस्ट या फिर और भी काफी सारे टेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे वही चीज लिखी है, the hammer is forced against the surface of the concrete. जो भी हैमर है उसको फोर्स किया जाता है, जो भी कंक्रीट की सरफेस है उस पर फोर्स किया जाता है कि वो उसके अंदर जाए, ठीक है। उसके अंदर जाने के बाद जो भी है ये जो इसके अंदर जो फोर्स किया जाता है बाय the spring mechanism जो उसमें लगा रहता है उसके थ्रू उसको फोर्स किया जाता है, ठीक है। और जो भी डिस्टेंस है रिबाउंड का, ठीक है, डिस्टेंस ऑन रिबाउंड वो मेजर किया जाता है, ठीक है। मतलब कितना वो अंदर गया, कितना उसने मतलब रिबाउंड हुआ, ठीक है, उसका जो डिस्टेंस है वो मेजर किया जाता है एक सूटेबल स्केल पे, ठीक है। तो उससे हम पता लगा सकते हैं कि ये जो है कंक्रीट जो है कैसा है, ठीक है। अगर हम टेस्ट सरफेस की बात करें तो टेस्ट सरफेस कैसी भी हो सकती है, मान लें हॉरिजॉन्टल भी हो सकती है, वर्टिकल भी हो सकती है, और किसी एंगल पे भी हम टेस्टिंग कर सकते हैं। तो वो जो इंस्ट्रूमेंट है उस पोजीशन पे हमें क्या करना होता है, कैलिब्रेट करना होता है, मतलब एडजस्ट करना होता है उस पोजीशन के हिसाब से उसकी जो है उसकी हमने कैलिब्रेशन करनी होती है, ठीक है। अच्छा आ, उसके बाद हम बात करें जो सिलेंडर्स हैं, जो भी हम सिलेंडर्स जैसे कि हमने इसको पेनिट्रेट कर लिया आ, तो उसमें से हमारे पास एक सैंपल मिलता है, कुछ सर्कुलर टाइप का सैंपल, पाइप टाइप का ऐसे हमारे पास एक सैंपल मिलेगा, ठीक है, सिलेंडर टाइप का सैंपल मिलेगा, ठीक है। और जो भी सिलेंडर टाइप का सैंपल होता है उसको हम कैप कर देते हैं, मतलब उसको हम ढक देते हैं और उसको हम फर्मली हेल्ड करते हैं जिस कंप्रेशन टेस्टिंग मशीन में, और जिससे हम उसकी कंप्रेशन टेस्टिंग करते हैं, जिससे हमें पता चल जाता है कि इसकी जो कंप्रेसिव स्ट्रेंथ स्ट्रेंथ है वो कैसी है, या फिर और भी काफी सारे टेस्ट हम इस पे कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टेप की इसमें अगर हम बात करें, सेवरल रीडिंग्स आर टेकन, बहुत सारी रीडिंग्स इसमें ली जाती हैं, जैसे कि मैंने पीछे आपको प्रोसीजर बताया, वही प्रोसीजर बार बार रिपीट किया जाता है, ठीक है। तो जो भी सेवरल सिलेंडर के स्पेसिमेन हमारे पास मिलते हैं वो प्रोसीजर दोबारा दोबारा रिपीट किया जाता है, और उसके रिपीट करने के बाद जो भी हमारे पास जो एवरेज वैल्यू रहती है उसको हम लेते हैं एज ए कंप्रेसिव स्ट्रेंथ या फिर जो भी है वो हम ले लेते हैं, ठीक है। इसकी लिमिटेशंस या फिर इसकी एडवांटेजेस की बात करें, मतलब लिमिटेशंस इसकी डिसएडवांटेजेस हम कह सकते हैं और एडवांटेजेस इसके फायदे हम कह सकते हैं। तो सबसे पहले तो इसकी एडवांटेजेस यहाँ पे आ रही हैं, जैसे कि इनएक्सपेंसिव, इतना ज़्यादा कॉस्टली नहीं है, सिंपल एंड क्विक मेथड है, ठीक है, जिससे हम कंक्रीट की स्ट्रेंथ को ऑब्टेन कर सकते हैं। इसकी एक्यूरेसी की अगर हम बात करें तो एक्यूरेसी प्लस माइनस पंद्रह से लेकर प्लस माइनस बीस परसेंट तक है, ठीक है। इसकी हम बात करें लिमिटेशन की तो इसके जो रिजल्ट हैं वो अफेक्ट कर सकते हैं। अगर मान लेते हैं कि अगर बहुत सारे फैक्टर्स हैं जिससे इसके रिजल्ट चेंज हो सकते हैं। कौन कौन से फैक्टर है, जैसे कि सरफेस की स्मूथनेस, अगर सरफेस ज़्यादा स्मूथ होगी तो हमारे पास जो रिजल्ट आएगा वो अच्छा नहीं आएगा। सरफेस का साइज, सरफेस का जो शेप है वो डिपेंड करता है, जो स्पेसिमेन का शेप है वो डिपेंड करती है, मॉइस्चर कंडीशन डिपेंड करती है, ठीक है। Then type of cement कौन सा यूज किया है, कोर्स एग्रीगेट कौन सा यूज किया है, ठीक है, आ, जो कार्बोनेशन जो है सरफेस की उस पर डिपेंड करता है। तो ये सारी चीजें डिपेंड करती है, आ, उससे डिपेंड करता है कि जो रिजल्ट है हमारे पास कैसा होने वाला है, ठीक है। I hope आपको रिबाउंड हैमर टेस्ट के बारे में भी समझ में आ गया होगा। फिर भी कोई डाउट हो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास पुल आउट टेस्ट, ठीक है। तो पुल आउट टेस्ट की हम बात करें तो इसके नाम से ही आपको पता चल रहा होगा कि कोई चीज पुल करनी है हमने, ठीक है। पुल आउट टेस्ट मतलब कोई चीज हम पुल कर रहे हैं, खींच रहे हैं। तो आपको मैंने मैकेनिज्म दिखाया था, पिक्चर में मैकेनिज्म मैंने स्टार्टिंग में दिखाया हुआ है, ठीक है, आप वो देख लीजिए, आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। इसके हम पॉइंट कर लेते हैं, डिस्कस कर लेते हैं। A pull out test measures with a special With a special RAM, ठीक है। तो इसमें एक स्पेशल रैम मैकेनिज्म रहता है जो मैंने आपको पिक्चर में दिखाया था। इसमें हमारे पास जो फोर्स रिक्वायर्ड होती है पुल करने के लिए, the force required to pull from the concrete a specially shaped steel rod whose enlarged end has been casted into the concrete, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, जो फोर्स रिक्वायर्ड होती है पुल करने के लिए कंक्रीट से स्पेशली शेप्ड स्टील रॉड हमारे पास होती है, ठीक है, जैसे कि मैंने आपको दिखाया था स्टील रॉड रहती है जो कि दोनों एंड पे uh, रहती हैं, ठीक है। उसको हम कंक्रीट में कास्ट कर देते हैं, जिसकी जो डेप्थ है वो रहती है 7.6 सेंटीमीटर डेप्थ रहती है, जैसे कि मैंने आपको दिखाया था। ऐसे एक रॉड इस तरफ थी, एक रॉड इस तरफ थी, एक बीच में यहाँ पे सिस्टम था कि जो कि सैंपल को निकालता था, ये भी इसके कंक्रीट के अंदर रहता था, ठीक है। आ, तो ये आपने देखा था पिक्चर में। आ, दूसरी हम बात करें तो कंक्रीट जो है साइमल्टेनियसली इसमें टेंशन में रहता है और shear में रहता है, ठीक है। जैसे कि हम इसको अगर खींचते हैं, मान लो ये सैंपल है, इसमें हमने ये ड्रिल की हुई है एक साइड से, दूसरी साइड से, इस साइड से हमने सैंपल निकालना, तो ये इसको जब खींचेंगे, इस साइड खींचेंगे तो ये कंक्रीट जो है टेंशन में रहेगा और इसमें shear भी प्रोड्यूस होगी, ठीक है। बट हम जो इसमें टेंसाइल फोर्सेस देते हैं और shear हमारे पास यहाँ पे हमें मिल जाती है देखने को, लेकिन इससे हम कंप्रेसिव स्ट्रेंथ को क्या कर सकते हैं, मेजर कर सकते हैं, ठीक है। और जो पुल आउट टेस्ट हम बात करें इसकी, तो ये एक क्वांटिटेटिवली मेजरमेंट है, क्वांटिटेटिव मेजरमेंट है किसकी, इन सीटू स्ट्रेंथ की, ठीक है। इन सीटू जो स्ट्रेंथ है कंक्रीट की वो इससे हम फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये था पुल आउट टेस्ट के बारे में। आगे हम इसके एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस भी देख लेंगे। तो पुल आउट टेस्ट की हम एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस देखने वाले हैं, जैसे कि यहाँ पे लिखा है लिमिटेशंस एंड एडवांटेजेस, ठीक है। तो हम बात करें जैसे कि जो भी है लिमिटेशन की, सबसे पहले हम बात करें, यहाँ पे एक लिमिटेशन दी है, do not measure the interior strength of mass concrete. जैसे कि मास कंक्रीट आपको पता है, तो मास कंक्रीट में जो उसकी जो हम बोल सकते हैं कि जो उसकी विड्थ रहती है कंक्रीट की वो बहुत ज़्यादा रहती है, जिससे कि जो इंटरनल जो स्ट्रेंथ है वो हम फाइंड नहीं कर सकते इस मेथड से, ठीक है। इसकी एडवांटेज की बात करें हम टेस्ट की, तो ये क्वांटिटेटिवली हमें स्ट्रेंथ फाइंड कर सकते हैं, जो भी कंक्रीट के अनसाइट स्ट्रेंथ जो है वो हम फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। अगर मेन डिसएडवांटेज की बात करें, जो मेन डिसएडवांटेज है इस मेथड की वो क्या है कि हमें पहले से ही प्लान करना पड़ता है, ठीक है, प्लानिंग करनी पड़ती है एडवांस में, ठीक है। जो भी असेंबली है, जो पुल आउट टेस्ट की असेंबली है, वो हमें फॉर्म वर्क में ही सेट करनी पड़ती है। मतलब कंक्रीट जब कास्ट करते हैं, जब कंक्रीट की प्लेसमेंट करते हैं, जब हम कंक्रीट को बनाते हैं, कंक्रीट तैयार करते हैं, उस टाइम पे ही हमें ये पुल आउट टेस्ट की असेंबली वहां पे डालनी पड़ती है और बाद में हम वो पुल आउट टेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद माइनर डैमेज भी इससे हो सकता है, क्योंकि कोई चीज पुल कर रहे हैं, खींच रहे हैं, तो उससे स्ट्रक्चर हमारे पास खराब हो सकता है, तो ये भी इसकी एक लिमिटेशन है, ठीक है।
Then हम बात करें पुल आउट टेस्ट की तो ये एक नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट है। ये एक नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट कब है? जब हमारे पास एक मिनिमम पुल आउट फोर्स हम लगाएँ, ठीक है, आ, जिसकी वजह से फेलियर जो है हमारे पास जो है शॉर्ट फेलियर हो, कम फेलियर हो, ठीक है। लेकिन अगर हम ज्यादा फोर्स लगाएँगे इस पे तो हो सकता है हमारे पास जो स्ट्रक्चर है वो ज्यादा फेल हो जाए, ठीक है। I hope आपको पुल आउट टेस्ट के बारे में भी समझ में आ गया होगा, फिर भी कोई डाउट हो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। नेक्स्ट टाइप का मेथड हमारे पास है डायनेमिक नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट, ठीक है। डायनेमिक नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट की अगर हम बात करें तो इसमें हम अल्ट्रासोनिक पल्स वेलोसिटी मेथड का यूज करते हैं, ठीक है। Presently ultrasonic pulse velocity method का हम यूज करते हैं, जिससे हम जो भी पल्सेस हैं वेलोसिटी की वो हम नोट करते हैं, जिसकी हेल्प से हमें पता चल जाता है जो भी कंक्रीट में आगे मतलब क्या क्या चीजें अंदर हैं या क्या क्या चीजें हैं वो हम देख सकते हैं। इसकी हम बात करें, it measures the travel, it measures the time of travel of an ultrasonic pulse passing through the concrete, ठीक है। तो जो भी अल्ट्रासोनिक जो पल्स वेव्स हैं उसका ट्रैवल टाइम जो है इसमें नोट होता है। जैसे कि मैंने बात की थी, जैसे कि ये स्पेसिमन है, यहाँ से एक वायर लगी होगी, यहाँ पे एक वायर टाइप का लगा होगा। ये जो दोनों वायर्स हैं ये एक इंस्ट्रूमेंट में लगी होंगी, जिसकी हेल्प से आ, ये इंस्ट्रूमेंट खुद ही यहाँ से कुछ पल्सेस भेजेगा एक वायर से, दूसरी वायर जो है रिसीव करेगी, मतलब एक वायर से जो पल्सेस हैं वो ट्रांसमिट होंगी, ट्रांसमिट होंगी और दूसरी वायर में वो रिसीव होंगी, ठीक है। दूसरी वायर में वो रिसीव होंगी और ये जाएँगी इंस्ट्रूमेंट में, और इंस्ट्रूमेंट हमें खुद ही रीडिंग बता देगा कि कितनी हमें जो, जो हमारे पास पल्सेस हैं कितनी आ रही हैं, कितनी भेजी और कितनी आ रही हैं, वो हमें नोट हो जाएँगी, ठीक है। अच्छा, उसके बाद हम बात करें तो ये एक आ, हमारे पास इंस्ट्रूमेंट जो रहता है, इसमें पल्स जनरेटर रहता है एक, उसके बाद पल्स रिसीवर रहता है। मतलब एक रहता है पल्स जो जनरेट करता है, एक रहता है जो पल्स रिसीव करता है। मतलब एक साइड पल्स ट्रांसमीटर मतलब पल्स जनरेटर है और एक साइड है रिसीवर, ठीक है। इसकी हेल्प से हम पता लगा सकते हैं। तो जो पल्स जनरेटेड जनरेटेड होती है किससे, shock shock exciting piezometric crystal से, ठीक है। पल्स हमारे पास कहाँ से जनरेट होती हैं, ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आपको रिमेंबर कर लेना है। जो पल्सेस हैं कहाँ से जनरेट होती हैं, शॉक एग्जिस्टिंग पीजोमेट्रिक क्रिस्टल से, शॉक एक्साइटिंग पीजोमेट्रिक क्रिस्टल से, ठीक है। And with similar crystals used in receiver, similar crystal हम यूज करते हैं रिसीवर में ताकि वो uh, जो हमारे पास शॉक्स हैं, जो पल्सेस हैं वो रिसीव भी हो जाएँ, ठीक है। अगर हम बात करें इसके टाइम टेकन की, तो time taken for the pulse to pass through the concrete is measured. कितना टाइम लग रहा है पल्स को ट्रेवल करने के लिए कंक्रीट में, वो मेजर किया जाता है, ठीक है।
वो मेजर हम करते हैं इलेक्ट्रॉनिक मेजरिंग सर्किट से। इलेक्ट्रॉनिक मेजरिंग सर्किट जो मैंने आपको बताया कि एक इंस्ट्रूमेंट टाइप का हम यहाँ पे लगाते हैं तो वो खुद से ये जो शॉक्स हैं या फिर जो भी पल्सेस हैं उसको नोट कर लेता है, ठीक है। I hope आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा और भी हम आगे इसमें डिस्कस करेंगे चीजें। पल्स वेलोसिटी मेथड की अगर हम बात करें तो इसकी कुछ एप्लीकेशंस और लिमिटेशंस हम देखने वाले हैं। हम बात करें तो जो भी पल्स वेलोसिटी मेथड है वो एक आइडियल टूल है किसके लिए, कंक्रीट जो यूनिफॉर्म कंक्रीट है उसके लिए हम उसको यूज करते हैं, मतलब यूनिफॉर्म कंक्रीट में हम इसको यूज करते हैं, ठीक है। आ, अगर हम बात करें इसकी तो ये बोथ एग्जिस्टिंग स्ट्रक्चर्स में भी यूज होता है और जो अंडर कंस्ट्रक्शन स्ट्रक्चर्स हैं उनमें भी यूज होता है, मतलब बोथ स्ट्रक्चर्स में हम इसको यूज कर सकते हैं, मतलब जो स्ट्रक्चर अभी हम बना रहे हैं उसमें भी यूज कर सकते हैं और जो बना हुआ है उसकी भी प्रॉपर्टीज हम चेक कर सकते हैं, ठीक है। इसमें जो हाई पल्स वेलोसिटी जो रीडिंग्स है जनरली हमारे पास शो करती है, अगर मान लेते हैं कि हाई पल्स वेलोसिटी रीडिंग्स हमारे पास आ गई, हाई पल्स हमारे पास रिसीवर में आ गई, तो उसका मतलब हो गया कि जो कंक्रीट है वो गुड क्वालिटी का है, ठीक है। जो हाई पल्स का मतलब हो गया कंक्रीट जो है गुड क्वालिटी का। आगे मैं रीडिंग्स आपको बताऊंगा, आपको वहां से अच्छे से समझ आ जाएगा कि हाई पल्स वेलोसिटी अगर हमारे पास आ जाए तो कंक्रीट कैसा है, लो आ जाए तो कंक्रीट कैसा होने वाला है। तो यहाँ पे आप रिलेशन देख सकते हैं, यहाँ पे जनरल कंडीशन है और यहाँ पे पल्स वेलोसिटी दी है फीट पर सेकंड में दी हुई है। तो यहाँ पे हम बात करें तो अगर हमारे पास जो इसकी पल्स वेलोसिटी जो है अब वो पंद्रह थाउजेंड अगर फीट पर सेकंड है तो हमारे पास जो कंक्रीट है उसकी क्वालिटी जो है एक्सीलेंट है। अगर ट्वेल्व थाउजेंड से फिफ्टीन थाउजेंड के बीच में है तो क्वालिटी गुड है, टेन थाउजेंड से ट्वेल्व थाउजेंड के बीच में है तो क्वेश्चनेबल है, सेवन से टेन थाउजेंड है तो पुअर है, एंड बिलो सेवन थाउजेंड अगर पल्स वेलोसिटी है तो वेरी पुअर है। तो ये वैल्यूज आप रिमेंबर कर सकते हैं। अगर इतनी नहीं भी रिमेंबर रहती तो आपको ये जरूर रिमेंबर रखना है कि जो अगर हमारे पास पल्स वेलोसिटी ज्यादा होगी तो कंक्रीट हमारे पास अच्छा होगा, पल्स वेलोसिटी कम होगी तो कंक्रीट हमारे पास अच्छा नहीं होगा, पुअर क्वालिटी का होगा, ठीक है। नेक्स्ट इसमें और भी कुछ पॉइंट है वो हम डिस्कस कर लेते हैं पल्स वेलोसिटी मेथड में। जैसे कि इसकी हम बात करें तो इसको हम कहाँ पे यूज करते हैं, जो भी फ्रीज एंड थाव एक्शन है। फ्रीज एंड थाव एक्शन जो है कंक्रीट में आपको पता है फ्रीज एंड थाव क्या होता है, तो उसको हम चेक करने के लिए इसको यूज करते हैं। Then sulphate attack जो है इसको भी हम इसको जानने के लिए भी हम यूज करते हैं इसका। एसिडिक वाटर जो है वहां पे भी हम इसका यूज करते हैं। एंड हम बात करें कि इसकी जो भी हमारे पास डिग्री ऑफ डैमेज जो है related to reduction of pulse velocity, वो भी हम इसमें चेक कर सकते हैं। जो भी क्रैक्स हैं उसको हम डिटेक्ट कर सकते हैं इस मेथड से, ठीक है। और हम बात करें रेट ऑफ हार्डनिंग, रेट ऑफ हार्डनिंग भी हम एस्टिमेट कर सकते हैं कि ये जो हार्डन हो रहा है कंक्रीट जो सख्त हो रहा है वो कितने जल्दी सख्त हो रहा है वो भी हम चेक कर सकते हैं। जो स्ट्रेंथ डेवलपमेंट है वो भी चेक कर सकते हैं कि कितने जल्दी स्ट्रेंथ हमारे पास हमें मिल रही है, हमें फार्म वर्क जो है कब रिमूव करना है वो भी हम चेक कर सकते हैं, ठीक है। I hope आपको पल्स वेलोसिटी के बारे में भी समझ में आ गया होगा। फिर भी कोई डाउट हो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास लास्ट मेथड है रेडियो एक्टिव मेथड, ठीक है। रेडियो एक्टिव मेथड है नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्टिंग का, ये हम यूज करते हैं रेडियो एक्टिव मेथड। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि इसमें गामा रेडियोग्राफी हम यूज करते हैं, मतलब गामा रेज हम इसमें जो है मोस्टली गामा रेडियोग्राफी में गामा रेज हमारे पास यूज होती हैं। तो रेडियोग्राफी मेथड्स जैसे कि आपने मेडिकल में अगर इसकी बात करें तो जैसे कि एक्सरे वगैरह जो निकालते हैं तो वो रेडियोग्राफी मेथड्स में हमारे पास आ जाता है। तो रेडियोग्राफी मेथड हम कंक्रीट में कैसे यूज करते हैं, क्या क्या चीज़ें देखने के लिए हम यूज करते हैं, जैसे कि हम बात करें use to detect location of reinforcement, ठीक है, मतलब कहाँ पे रीइंफोर्समेंट है आ, हमारे पास वहाँ पे वो हम चेक कर सकते हैं रेडियो एक्टिव मेथड से। देन डेंसिटी मेजर कर सकते हैं, आ, उसके बाद हम जो हनी कॉम्ब है वो मेजर कर सकते हैं कि कंक्रीट में हनी कॉम्ब कहाँ कहाँ पे हनी कॉम्ब है। हनी कॉम्ब आपको पता होगा कि हनी कॉम्ब क्या होता है। कंक्रीट में आपको दिखते होंगे छोटे छोटे जो पोर्ट्स हैं, छोटे छोटे आपको पोर्ट्स दिखते होंगे, जो एक हनी कॉम्ब के तरह एक शेप बना देता है। हनी कॉम्ब होता है जो भी जो जहाँ से शहद निकलता है उसके जो छत्ते होते हैं उसके में छोटे छोटे छेद आपको दिखते हैं, उनको हम बोलते हैं हनी कॉम्ब, ठीक है। तो उस तरीके का आपको दिखेगा तो वो भी हम डिटेक्ट कर सकते हैं रेडियो एक्टिव मेथड से। और जो गामा रेडियोग्राफी इसमें रेडियो एक्टिव मेथड में मोस्टली यूज होता है इंग्लैंड में और यूरोप में, तो ये आपको रिमेंबर रखना, मोस्टली गामा रेडियोग्राफी हम यूज करते हैं। इसकी जो कास्ट रहती है रनिंग कास्ट, अगर हम इसकी बात करें तो रनिंग कास्ट बहुत ही इसकी स्मॉल है और ये क्वाइट सिंपल इक्विपमेंट है, ठीक है। एनी how इसकी जो इनिशियल कास्ट है, जो इसको खरीदने वाली, जो मतलब इसको जो खरीदने वाली इंस्ट्रूमेंट खरीदने वाली वो बड़ी हाई है, लेकिन इसकी जो रनिंग कास्ट है वो बड़ी कम है, ठीक है। इसकी हम बात करें कंक्रीट की तो अगर 45 सेंटीमीटर थिक कंक्रीट को हम इससे वेरीफाई कर सकते हैं, उसकी प्रॉपर्टीज हम जान सकते हैं, ठीक है, आ, किसी भी डिफिकल्टी के बगैर। अगर इससे ज़्यादा थिकनेस का कंक्रीट होगा, 45 सेंटीमीटर से ज़्यादा थिकनेस का कंक्रीट हमारे पास होगा, तो उसकी जो भी प्रॉपर्टीज हैं वो हम अच्छे से नहीं जान पाएंगे। लेकिन 45 सेंटीमीटर के नज़दीक है, ये इससे कम की थिकनेस है हमारे पास कंक्रीट में, तो उसकी प्रॉपर्टी जो है वो हम अच्छे से जान सकते हैं, जैसे कि लोकेशन ऑफ इंफोर्समेंट, डेंसिटी, उसकी हानि काम वगैरह, वो सारी हम चीज़ें जान सकते हैं। I hope आपको सारे मेथड्स जो हैं समझ में आ गए होंगे। फिर भी कोई डाउट हो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें। अगर वीडियो अच्छी लगे तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत भूलें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि फ्यूचर में आपके पास ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेक्चर्स की अपडेट आपके मोबाइल पे आपको मिल सके। Thank you.